Okay, hey all right and welcome to all in today's the Hindu newspaper discussion. Now देखिए आज की इस वीडियो में हम दो या तीन दिन का न्यूज़पेपर एक साथ करेंगे ताकि आपका टाइम भी बचे और साथ ही साथ हम आपको पेज वाइज डिस्कशन कराते हैं ताकि आप ये इंश्योर हो जाएं कि हर एक पेज में कौन सी न्यूज़ हमारे लिए मैटर करती है फॉर the upcoming UPSC और स्टेट पीसीएस एग्ज़ाम। तो हम ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए स्टार्ट करते हैं आज का डिस्कशन और साथ ही साथ मैं आपको सभी जो नोट्स हैं वो भी आपको शेयर करते रहूँगा, वो आपको फ्री में टेलीग्राम में मिल जाएंगे। तो स्टार्ट करते हैं आज का न्यूज़पेपर डिस्कशन एक अच्छे वे में जिसमें UPSC आप प्रीलिम्स और मेंस भी एग्जाम्पल और प्रीलिम्स बेसिस पर समझ पाएँ। चलिए पेज नंबर वन से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखिए कौन सा जो है न्यूज़ है, ये देखिए आपको सबसे पहले हाईलाइटेड वर्जन से मैं पढ़ाता हूँ। सबसे पहला पेज नंबर देखिए, कौन कौन सी चीज़ें नहीं करनी है और कौन कौन सी चीज़ें करनी है, फिर स्टार्ट करते हैं। देखिए, Sangma to form government in Meghalaya, Rio will lead Nagaland with BJP help. पूरा पॉलिटिकल न्यूज़ है। अभी आप सबको पता होगा नॉर्थ ईस्ट के जो राज्य हैं जैसे त्रिपुरा है, पर एक ख़ास बात नॉर्थ ईस्ट राज्यों की ये होती है कि वहाँ जो वोटर परसेंटेज होता है, जितने लोग वोट करते हैं वो एज़ कम्पेयर टू दूसरे राज्य वो कम है। नॉर्थ ईस्ट के राज्यों में बहुत ज़्यादा अवेयरनेस है regarding the election process, but फिर भी हम ये पॉलिटिकल न्यूज़ है ये हम नहीं करेंगे। राहुल गांधी का कुछ स्टेटमेंट आया है ये नहीं करेंगे। कर्नाटका में ये पूरी BJP MLA booked after son held for accepting bribe, कि उसने रिश्वत ली थी, तो क्या ये UPSC या स्टेट पीसीएस एग्जाम पूछेगा? नहीं, ठीक है, ये भी नहीं पूछेंगे। वो अलग बात है कि कभी कभी क्या होता है एग्जाम्पल बेस्ड क्वेश्चन आते हैं एथिक्स में, पर आपको उस पर नहीं जाना, क्योंकि बहुत सारे लोग एक न्यूज़ को मैं कनेक्ट करके बता सकता हूँ कि यार हाँ कि ब्राइब लेना अच्छा है या नहीं, इसको एथिक्स जीएस पेपर फोर के बेसिस पर पढ़ा सकता हूँ, बट पढ़ाने की ज़रूरत है नहीं है, क्योंकि एथिक्स एक ऐसी चीज़ है जब से पहले आप थ्योरी पढ़ोगे कैसे आए हैं, फिर आप पॉजिटिव और नेगेटिव सेंस यहाँ पर सोचोगे। तो समझ रहे होंगे मैं आपको पॉलिटिकल और क्रिमिनल न्यूज़ नहीं पढ़ाऊँगा, ठीक है। पूरी Kerala girl on world hearing day poster, आ, ये अभी आपका नहीं है, आपका काम का एक ही स्कीम है वो ये है। Select central staff can opt for old pension scheme. अब देखिए हाल ही में नेशनल पेंशन स्कीम चालू हुई। अब देखिए पेंशन स्कीम क्या होती है, पेंशन स्कीम वही होती है कि जो आप हैं, जैसे आप कोई सरकारी नौकरी में हैं तो आपने सरकार को, सरकार को ना कह के मैं कहूँगा कि हमारे भारत देश के लिए कंट्रीब्यूशन दिया जीडीपी में, वर्क फोर्स में, तो सरकार आपके लिए कुछ सोचती है। तो सरकार बहुत सारी पेंशन स्कीम लेके आती है उसके लिए कि हाँ, साठ साल के बाद जब आप जो रिटायर हो जाएंगे, आप फिर कंट्री को सर्व नहीं करेंगे, क्योंकि कंट्री को पता है कि आपने साठ साल तक कंट्री को दिया है अपना कंट्रीब्यूशन। तो आ, सरकार भी सोचती है कि इनके लिए कुछ मंथली जो सैलरी है वो दी जाए एज ए पेंशन। तो government allow one time option for those who applied for job advertised before 22 December 2003। मतलब सरकार ने ये बोला है कि ऐसे लोग जिन्होंने 2003 से पहले सरकारी एग्ज़ाम में अप्लाई किया था, the day national pension scheme was notified. देखिए 22 दिसंबर 2003 को नेशनल पेंशन स्कीम नोटिफाई हुई थी, but joint service in 2004 when NPS came into effect. यहाँ पर ये बोला गया है, बहुत सारी मैंने कहा पेंशन स्कीम है, तो सरकार ने कहा आप न्यू मतलब आप ओल्ड पेंशन स्कीम को भी ऑप्ट कर सकते हो। देखिए बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जिनको अपने बेसिस पे होता ना कंफर्ट, जैसे दो गाड़ियाँ लेनी है, वही है कि अपने बेसिस पे कौन सी आप गाड़ी लेना चाहते हैं, ठीक है, तो उस बेसिस पे आपका कोई किसी का पसंद कोई होगा, किसी का कोई। पर मैं आपको दो गाड़ियों के बारे में बता देता हूँ। कहने का मतलब पहली गाड़ी है ओल्ड पेंशन स्कीम, दूसरी है नो नेशनल पेंशन स्कीम। सरकार ने यह कहा है कि 22 दिसंबर 2003 से पहले जिन लोगों ने जॉब पे अप्लाई किया था वो ओल्ड पेंशन स्कीम को भी ऑप्ट कर सकते हैं, क्योंकि अगर उन्हें नेशनल पेंशन स्कीम अच्छी नहीं लग रही है तो। थोड़ा सा डिफरेंस देख लेते हैं। ये देखो, पहला the scheme guarantees a life long income post retirement. Old pension scheme ऐसी थी कि भाई साहब जब आप रिटायर हो जाएंगे तो आपको लाइफ टाइम इनकम मिलती रहेगी जब तक आप जीवित हैं। नेशनल पेंशन स्कीम ये एक पार्टिसिपेटरी स्कीम है where employees contribute to their pension corpus from their salaries with matching contribution from the government. National pension scheme क्या थी, ओल्ड पेंशन स्कीम क्या थी कि सरकार में आप लग जाओ, सरकारी जॉब करो, साठ साल के बाद सरकार बिना आप यहाँ से पैसा नहीं भी देंगे तो सरकार आपको साठ साल के बाद पैसा देगी। बट नई पेंशन स्कीम क्या है, यहाँ पर नई पेंशन स्कीम ये कहती है कि आ, कुछ जो है, जैसे कोई एक्स पर्सन है वो सरकारी जॉब में लगाया तो कुछ अपनी सैलरी का सपोज उसने तीन सौ रुपये दिए सरकार को और तीन सौ रुपये सरकार खुद उसके लिए देगी, छः सौ रुपये मतलब उसके हर मंथ जमा हो जाएंगे। तो ये क्या होगा कि कंट्रीब्यूशन वाली स्कीम है। Government bears the expenditure incurred on the pension. Old pension scheme क्या थी, सरकार पूरा खर्चा उठाएगी जितनी भी पेंशन वाले होंगे 2003 से पहले, ठीक है।
पूरा। यहाँ पर इसमें क्या है, नई पेंशन स्कीम जो आई है, the funds are invested in earmarked investment scheme through pension fund manager. कहने का मतलब वही है यार कि यहाँ पर तो सरकार कंट्रीब्यूट करती है, बट यहाँ पर कुछ परसेंटेज ऑफ शेयर, अ, उस पर्सन को भी कंट्रीब्यूट करना पड़ेगा अपनी सैलरी से। अंडर द स्कीम, जो पुरानी ओल्ड स्कीम थी, इस स्कीम के अंतर्गत a monthly payment is assured, एक मंथ की एक पेमेंट आएगी, ये फिक्स था, where the amount is equivalent to 50% of last drawn salary. कहने का मतलब अगर कोई बंदा 60 साल में अगर उसको मिल रही है अस्सी हज़ार रुपये सैलरी, ठीक है, तो उसको मंथली पेंशन कम से कम चालीस हज़ार मिलेगी ही मिलेगी, या तीस से चालीस हज़ार के बीच में मिलेगी। बट यहाँ पर रिटायरमेंट के बाद नेशनल पेंशन स्कीम में साठ परसेंट जो कॉर्पस, कॉर्पस मतलब होता है टोटल जमा कितना किया, जो कि टैक्स फ्री होगा, is withdrawn while the remaining forty percent is invested in annuities which is taxed. यहाँ पर क्या है कि साठ परसेंट तो ऐसा होगा जो टैक्स फ्री होगा, बाकी चालीस परसेंट जो होगा उस पर टैक्स लगेगा। तो समझ में आ रहा है कहने का मतलब। तो अब मेरे को तो कौन सी पसंद आएगी, मुझे तो खुद अगर मैं लेना चाहूँ तो ओल्ड पेंशन स्कीम, जहाँ पूरा खर्चा सरकार उठाएगी मेरी पेंशन का, अ, जो लास्ट ड्रॉन सैलरी थी जो मेरी होगी उसकी आधी प-, पचास परसेंट तो वो देगी ही मुझे। रेदर देन ये नेशनल पेंशन स्कीम अच्छी नहीं है, सरकार ने मतलब अच्छी है हर एक स्कीम के, मैं कहूँगा हर एक स्कीम के फ़ायदे होते हैं, बट मैंने वही बोला स्टार्टिंग में कि ये दो गाड़ियाँ हैं, कुछ लोगों को वो अच्छी लगती है, कुछ लोगों को वो, बट मंथली सैलरी मिल जाए, क्योंकि बेसिक सबसे पहले का माइंडसेट यही बना है ना कि आप जॉब करते हैं तो आपको पेंशन सैलरी पेंशन आती है चालीस चालीस हज़ार, तीस तीस हज़ार, तो ये वही वाली बात है। बट रेदर अब जो नई जनरेशन है वो इसमें भी शिफ्ट हो रही है, क्योंकि सरकार को भी ये भी चाहती है कि उनकी सैलरी से और सरकार कुछ कंट्रीब्यूट करके एन पी एस, तो दोनों के बीच में ये डिफरेंस है। बट सरकार ने ये कहा है कि जिन लोगों ने 22 दिसंबर 2003 से पहले जॉब को अप्लाई किया था वो ओल्ड पेंशन स्कीम का लाभ उठा सकते हैं, जो कि एक बहुत अच्छी बात है, जिसमें पूरा खर्चा कौन कर रही है, सरकार कर रही है, और मंथली पेंशन तो उसमें एश्योर है। तो आई थिंक अब आपको समझ में आ गया होगा इन दोनों के बीच में डिफरेंस। थोड़ा मैं बता देता हूँ पेंशन स्कीम के बारे में। अब देखिए टेलीग्राम में आपको जाना है pankaj bohra ऑफिशियल, या आपको हाईलाइटेड वर्जन मिल जाएगा। नेशनल पेंशन स्कीम के बारे में जान लेते हैं। देखिए केंद्र सरकार ने नेशनल पेंशन स्कीम इंट्रोड्यूस कराई जो कि 2004 से लागू हुई। In 2018 to streamline the NPS and make it more attractive, केंद्र सरकार ने union cabinet approved changes in scheme to benefit central government employee covered under NPS.
तो सरकार ने 2018 में कुछ चेंजेस भी किए कि हाँ बहुत सारे लोगों को अच्छी नहीं लग रही तो कुछ फ़ायदे। एनपीएस जो था इम्प्लीमेंट और रेगुलेट किया जाता है पीएफआरडीए द्वारा किया जाता है, प्रोविडेंट फंड वाली, और एक ट्रस्ट भी इस्टेब्लिश्ड है पीएफआरडीए। और बेनिफिशरीज बता देता हूँ, एनपीएस किन के लिए है, जो न्यू पेंशन स्कीम है, अगर आप मान के चलिए अपकमिंग सरकारी जॉब में लगते हैं तो NPS was made available to all citizen of India from May 2009। NPS को 2009 से सभी, पहले तो कुछ लिमिटेशन थी अबाउट सम सिटीजन की एज ये होनी चाहिए, बट 2009 के बाद नेशनल पेंशन स्कीम ये बोला गया सभी नागरिकों के लिए हो गई, एनी इंडिविजुअल सिटीजन। अब एज वाला भी देख लेते हैं, चाहे वो रेसिडेंट हो, भारत में रहता हो या नॉन रेसिडेंट हो, अगर उसकी 18 से पैंसठ वर्ष है तो वो एनपीएस को ज्वाइन कर सकता है। 2009 से सभी नागरिकों के लिए ये खुल गई और मैं बात करूंगा 18 से लेकर पैंसठ वर्ष तक कोई भी एनपीएस को ज्वाइन कर सकता है, ठीक है। बट एनपीएस सिस्टम के लिए कौन एलिजिबल नहीं है? OCI overseas citizen of India, person of Indian origin, PIO का मतलब क्या होता है पता है? भारत में तो वो पैदा हुआ है, जैसे अगर आप बात करेंगे, मैं कहूँगा जो सुंदर पिचाई हैं, ठीक है, सुंदर पिचाई हैं अल्फ़ाबेट कंपनी के सीईओ, अब वो पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन है, भारत के तो हैं, ठीक है, भारत के तो हैं पर भारत में नहीं है, अमेरिकन सिटीजनशिप है ना उनकी, तो सिंपल सी बात है वो एनपीएस को ज्वाइन नहीं कर पाएंगे। सुंदर पिचाई, सत्य नडेला, ऐसे लोग। तो I think अब आपको समझ में आ गया होगा, 2004 से एनपीएस शुरू हुआ, उससे पहले के लोग जो होंगे वो ओल्ड पेंशन स्कीम को ऑप्ट कर सकते हैं, जिन लोगों ने जॉब के लिए अप्लाई किया होगा 2004 से पहले। ये एक अच्छी बात है और मैं कहूँगा ख़ास बात भी है कि मंथली सैलरी जो है एश्योर हो जाती है और सरकार पूरा खर्चा उठाती है। 2009 से सभी नागरिकों के लिए एनपीएस आ गया था, 18 से पैंसठ वर्ष के लिए, ठीक है। तो देखिए पहले पेज में टाइम लग जाता है थोड़ा सा, पर पेज नंबर टू से अगर आप देखोगे कोई भी काम की न्यूज़ नहीं है। ये देखिए, ये भी काम की न्यूज़ नहीं है, ये भी काम की न्यूज़ नहीं है। ये वही है old pension scheme in HP from April one to cost state one thousand crore रुपए। जैसे अभी सरकार का, केंद्र सरकार का फैसला आया ना कि ओल्ड पेंशन स्कीम आप लोग ऑप्ट कर सकते हैं, तो इसमें तो सरकार का ही पूरा खर्चा है। तो यहाँ पर हिमाचल प्रदेश सरकार ये कह रही है कि एक अप्रैल से जब ओल्ड पेंशन स्कीम लागू करेंगे उसमें सरकार का खर्चा एक हज़ार करोड़ रुपए तक आ सकता है, ठीक है।
ये हो गया हमारा मनीष सिसोदिया को पकड़ लिया है, home ministry allots 120 crore to build fourth prison in Delhi. अलग अलग चीज़ें बन रही हैं। पेज नंबर 4 देखो, किसान बोलिया केस डिसाइड 3 मंथ। हिजाब बैन के बारे में बताया गया है चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के द्वारा। यहाँ पर हुआ क्या है देखो, स्टोरी बता देता हूँ। Supreme Court is likely to list the case after the Holi vacation. Student have to appear for their examination on March 9, but the top court will working only from March 13। जो कंट्रोवर्सी हुई थी रिगार्डिंग द हिजाब, तो उससे रिलेटेड है कि बच्चे पहन के आएँगे नहीं आएँगे, ये वाली चीज़ें, बट ये आपको अभी करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। पेज नंबर 5 ये आपको करने की ज़रूरत नहीं है। देखो पेज नंबर 6 में एडिटोरियल है। सबसे पहला एडिटोरियल देखो क्या दिया गया है, बहुत सिंपल है। हाल ही में क्या हुआ था देखो, मैं स्टोरी बेस्ड आपको समझाता हूँ। महाराष्ट्र में क्या हुआ कि शिवसेना की सरकार थी, शिवसेना की सरकार थी, बट जो बाल साहब ठाकरे थे उनके, अ, जो बेटे हैं उद्धव ठाकरे जी, उनकी सरकार नहीं बनी, एकनाथ सरकार बन गई, एकनाथ शिंदे सरकार बन गई। अब शिवसेना के आधे से ज़्यादा मेजोरिटी तो एकनाथ के पास है, ठीक है, वो सीएम हैं महाराष्ट्र के। और तो अब एकनाथ शिंदे ने क्या किया, उन्होंने कहा कि जो शिवसेना का इलेक्शन सिंबल है, शिवसेना का नाम है, वो हमको मिल जाना चाहिए। तो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने क्या बोल दिया कि यस ये आपका है, जो च-, पार्टी का नाम शिवसेना है और इलेक्शन सिंबल जो बो एंड एरो है, धनुष बाण है, वो भी आपकी सरकार को मिल जाएगा। तो इतनी ज़्यादा अब जो उद्धव ठाकरे की सरकार है वो कहती है कि नहीं यार, ये तो मेरे पिताजी की विरासत है, आप नहीं ले सकते। बट इलेक्शन कमीशन ने मेजोरिटी का जो लॉ है, प्रोविज़न है, वो अप्लाई किया कि जिसके सरकार, जिसकी सरकार है, जो मेजोरिटी मेंबर जिसके पार्टी में है, उसकी हम फेवर करेंगे। तो वो एकनाथ शिंदे की सरकार है भाई साहब। तो इसके चलते हुए इलेक्शन कमीशन अभी बहुत ज़्यादा चर्चाओं में रहा। तो हाल में सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि यार जो इलेक्शन कमीशन है ना, अब एक ख़ास बात यह है जो एकनाथ शिंदे की सरकार है उसमें बीजेपी का अलायंस भी है, केंद्र सरकार में बीजेपी है। तो बहुत सारे लोगों का ये भी मानना है, हालाँकि प्रोविज़न मेजोरिटी के बेसिस पे लिया, लिया गया था, वो सही भी है, बट इसके चलते हुए एक र्यूमर उठा कि यार क्या इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया इतना उसको आज़ादी नहीं है, इंडिपेंडेंस नहीं है क्या? तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने ये बोला कि जो 3 मेंबर की कमेटी है, 3 मेंबर की जो कमेटी है जिसमें एक पीएम मोदी होंगे, हमारे प्रधानमंत्री जी, एक लीडर ऑफ अपोजिशन होंगे लोकसभा में। जैसे लोकसभा में अभी किसकी पार्टी है भाई साहब? बीजेपी की मेजोरिटी है। तो जो भी लीडर ऑफ अपोजिशन होगा, मतलब जो अपोजिशन पार्टी में सबसे ज़्यादा उनकी सीटें होंगी, एक उसका लीडर होगा। क्योंकि एक यार गवर्नमेंट के अपोज में सभी गवर्नमेंट के नहीं होने चाहिए ना। तो सुप्रीम कोर्ट ने एक अच्छी बात कही कि तीन मेंबर की कमेटी हम बनाते हैं, जिसमें एक पीएम मोदी होंगे, लीडर ऑफ अपोजिशन होंगे लोकसभा के, और जाहिर सी बात है वो कांग्रेस पार्टी होगी जो नॉन रूलिंग गवर्नमेंट है। तो एक अच्छी बात हो जाती है कि सरकार का आदमी तो है ही, गैर सरकार वाला आदमी भी है। और the leader of single largest opposition party और चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया। तो ये लोग जो तीन मेंबर की कमेटी है, PM Modi, leader of opposition party in Lok Sabha, single largest opposition party और चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, ये लोग इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को चूज़ करेंगे और इलेक्शन कमिश्नर को चूज़ करेंगे जब तक एक नया कानून नहीं आ जाता। एक अच्छी बात है, मैं कहूँगा यार, इससे इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को इस तरह से नहीं देखा जाएगा कि हाँ भाई ये बिका हुआ है, राइट। तो वही चीज़ है। तो यही अभी सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया है। हालांकि जो कानून है वो पार्लियामेंट ही बनाएगी। इलेक्शन कमीशन के बारे में बात करूं तो यह अनुच्छेद 324 यानी कि आर्टिकल 324 में आता है और ये कहता है कि राष्ट्रपति जी अपॉइंट करेंगे। ठीक बात है, राष्ट्रपति जी अपॉइंट करेंगे, बट तीन मेंबर की कमेटी बताएगी कि किसको अपॉइंट करना है। समझ में आया? पीएम, पीएम सबसे पहले कौन है? पीएम है, leader of opposition in Lok Sabha है, leader of single largest party है, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया। ये लोग इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को जो है वो नाम सजेस्ट करेंगे कि हाँ भाई इसको बनाओ, फिर उसके अपोज में प्रेसिडेंट जो है हमारे उनको अपॉइंट कर देंगे। ठीक है, तो जैसा मैंने बोला, election commission is a vital component of republic that require functional freedom and constitutional protection to ensure free and fair election. मैंने जैसा आपसे यही कहा कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया अपने आप में ही बहुत बड़ी बॉडी है, तो वो चाहती है कि एक ऐसे चुनाव कराएं जो बहुत ज़्यादा फ्री हो, फेयर हो, उसमें करप्शन ना हो। तो इसके चलते हुए सुप्रीम कोर्ट ने अपना ये जजमेंट दिया कि जब तक एक नया कानून नहीं आ जाता कि एक इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया कैसे चुनेंगे, तब तक आप इस प्रोसेस से चुनें। तो मैं तो यही समझता हूँ कि जो नया कानून भी आएगा वो भी इन्हीं प्रोविज़न को डालेगा, ये आ, तीन मेंबर की कमेटी को। It has been practiced that President appoint the CEC and Election Commissioner on the advice of Prime Minister, but the Constitutional Bench has pointed out the original intent of Constitution maker was that manner of appointment should be laid down in a parliamentary law. यहाँ पर ये बोला गया है कि हालांकि अभी राष्ट्रपति जी अपॉइंट करते हैं बट पीएम की एडवाइस से, but election commission of India का जो ऑफिस होना चाहिए वो इंडिपेंडेंट होना चाहिए, ठीक है। देखिए इस बार के हालांकि एक परफेक्ट कानून अभी नहीं आया है कि एक चीफ इलेक्शन कमिश्नर को और इलेक्शन कमिश्नर को, एक होते हैं चीफ इलेक्शन कमिश्नर, दूसरे होते हैं दो इलेक्शन कमिश्नर, इनको कैसे अपॉइंट करेंगे। तो इस बार के जो जज थे कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच में, उनका नाम था जस्टिस के एम जोसेफ साहब, और इन्होंने ही ये तीन मेंबर की कमेटी वाला जजमेंट जो है अभी सुनाया हुआ है, ठीक है। आ, यहाँ पर वही बोला जा रहा है, a relevant question is whether the presence of C G I in the selection panel is the only way in which an institution independence can be preserved. अब क्वेश्चन ये आता है कि जहाँ ज़रूरी है क्या चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया या जुडिशियरी सभी में होनी ही चाहिए कि अगर उसकी इंडिपेंडेंस तय करनी है। There is no clear proof that independence of C B I director who is appointed by panel that include C G I on his nominee has been preserved और इनहेंस्ड। ज़रूरी नहीं कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया होंगे उस कमेटी में तो ही वो प्रिजर्व हो पाएगा, या मैं कहूँगा कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया का होना मैंडेटरी है, साथ ही साथ PM, leader of opposition party और leader of single largest party, right, single largest opposition party. तो इससे चलते हुए तो अभी इस पूरे का कंक्लूजन क्या है कि election commission of India article 324 में लिखा गया है, उसकी इंडिपेंडेंस पे जब भी बात आती है तो उसके हिसाब से, अ, सुप्रीम कोर्ट ने जजमेंट बनाया कि तीन मेंबर की कमेटी क्या करेगी, अपॉइंट करेगी चीफ इलेक्शन कमिश्नर को। I hope ये आपको समझ में आया होगा। पॉलिटी लक्ष्मीकांत में इसको फिर से आप पढ़ सकते हैं। नेपाल नेक्स्ट एडिटोरियल है अबाउट द नेपाल। नेपाल क्या चीज़ है भाई साहब? नेपाल में तो सरकारें आ रही हैं जा रही हैं। क्रिटिकल इश्यू क्या बना हुआ है? Unemployment, national indebtedness, development challenges, right. तो नेपाल में जब ऐसी चीज़ें चल रही हैं, ऑलरेडी, आ, कर्ज में डूबा हुआ है, विकास कैसे होगा ये फिक्स नहीं है, ठीक है। अब देखिए जो ये वीडियो कर रहा है मैं 4 मार्च की डायरेक्टली अपलोड कर दूंगा अभी, उसके बाद कल फिफ्थ, सिक्स्थ, सेवन्थ, एट्थ और नाइन्थ एक साथ करेंगे, ठीक है। मिस्टर प्रचंड हेड और या हो सकता है इसके आगे के ही फोर्थ, फिफ्थ, सिक्स, सेवन्थ एक साथ आ जाए। अब 2018 में प्रचंड की सरकार थी, ओली के साथ उन्होंने मिलके करी, 2020 में वो टूट गई। और यहाँ पर वही बात है कि नई नई सरकार आती है, नई नई जाती है। ये हाल है आपका उत्तराखंड राज्य का भी। आप कहेंगे यार उत्तराखंड राज्य में ऐसा क्या है? मैं कहूँगा उत्तराखंड 9 नवंबर 2000 को बना हुआ।
यानी कि सिर्फ 22 साल हो रहे हैं। 22 साल के हिसाब से कितने आपको लगता है कि सीएम होने चाहिए उत्तराखंड में? 5 साल का इलेक्शन, 5 का एक, 5 का एक, 5 का एक, ज़्यादा से ज़्यादा ये 4 हैं, चलो ज़्यादा से ज़्यादा 6, पर उत्तराखंड में more than 11, more than 10 plus CM बन चुके हैं, जैसा कि नेपाल में। जब भी ऐसा होता है एक रेगुलर डेवलपमेंट उस देश में नहीं हो पाता, राइट। नेक्स्ट बात करते हैं clean tech as the next big thing in rural India. Clean tech क्या चीज़ें हैं यहाँ पर? क्लीन टेक का मतलब है कि आप मैन्युफैक्चर करो चीज़ें, बट उससे पॉल्यूशन नहीं होना चाहिए। कुछ मैं एग्जांपल आपको देता हूँ। किसान, किसान धर्मवीर वो एक energy efficient food processor manufacture है, वो सेटअप किया है। साथ ही साथ 2030 तक मैं आप लोगों को एक कुछ फैक्ट बता दूँ कि भारत में 30 मिलियन से ज़्यादा विमेन ओन्ड माइक्रो एमएसएमईज होंगी। एमएसएमईज क्या होती हैं? छोटा, जैसे किसी एक महिला को सिलाई सेंटर खोलना है तो सरकार से 25 लाख का लोन मिल गया उसको, तो वो सिलाई सेंटर जिसमें वो 10 लोगों को रख भी रही है। तो 2030 में एक बहुत बड़ा स्टेटमेंट दे रहा हूँ regarding the MSMEs. Micro small medium enterprises का एक हद से ज़्यादा रोल है हमारी जीडीपी की कंट्रीब्यूशन में। मैं कहूँगा यहाँ पर 2030 तक 30 मिलियन से ज़्यादा विमेन ओन्ड होंगी, खुद के होंगे, और 150 मिलियन लोगों को वो रोज़गार भी देंगी, जो कि एक बहुत बड़ी बात है। देखिए आर्टिकल एक ऐसी चीज़ होती है जहाँ पर आपको ये एग्जाम्पल नहीं सुनना। देखिए एट the end आपको answer writing करनी है, राइट, और answer writing करनी है तो सिंपल सी बात है, आपको कुछ ही पॉइंट लिखने। सॉरी फॉर the pause. Now एक ये स्टेटमेंट अपनी देखिए answer writing copy में MSMEs, micro small medium enterprises लिखना है और इसके नीचे ये डाल देना है और ये स्टेटमेंट डाल देना है, ठीक है। यहाँ पर एक अच्छी बात भी दी गई है कि यार एक विमेन एंटरप्रेन्योरशिप कैसे बढ़ सकती है। सिंपल सी बात है, इजी फाइनेंसिंग होके, ईजली फाइनेंस होगा तो वो चीज़ें होंगी, मतलब ईजली उनको पैसे मिलेंगे तो वो आगे का स्टार्ट कर सकती हैं। Now next है ग्राउंड जीरो आर्टिकल, आपको ये पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। In Punjab fear of the return of the dark days, आपको खालिस्तान वाला इश्यू समझ में आ रहा होगा। खालिस्तान का इश्यू मैं एक छोटे शब्दों में बताऊँ तो कुछ गुरु सिख लोगों की कम्युनिटी है, जैसे है पाकिस्तान, समझ में आ रहा, तो यही सिख कम्युनिटी ये कहती है, कुछ सिख कम्युनिटी है, सभी सिख नहीं है, ये कहती हैं कि जैसे पाकिस्तान एक अलग देश है तो वैसे ही पूरा पंजाब जहाँ ये कम्युनिटी रहती है वहाँ हम खालिस्तान बनाना चाहते हैं, जहाँ पर हमारी ऑटोनॉमी चलेगी, हमारी सरकार चलेगी, हमारे रूल्स चलेंगे, ऐसा कहना है। इससे पहले ही खालिस्तान को लेकर आप सबको पता है गोल्डन टेम्पल जो कि है अमृतसर में, जहाँ पर जो मेन एक्यूज था वो भिंडरांवाला था, जहाँ पर ये चलाया गया था, राइट। तो उसके ही रिगार्डिंग ये चीज़ें चल रही हैं। तो यहाँ पर अभी क्या है, आ, यहाँ पर सीन क्या हुआ, एक बंदा है उसके अगेंस्ट एफआईआर लॉन्च हुई और सिख ग्रुप आ गए कि उसको छोड़ो, ये सब चीज़ें चल रही हैं, आपको करने की ज़रूरत है नहीं। पेज नंबर एट देखिए, आप लोग ओल्ड पेंशन स्कीम ले सकते हैं अगर आप 2004 से पहले आपने जॉब अप्लाई किया बाईस दिसंबर 2004 से पहले, राइट। देखो कुछ फैक्ट बता देता हूँ ओल्ड पेंशन स्कीम जो हमने पढ़ा था, जनवरी इकतीस तक टोटल तेईस पैंसठ छः सौ तिरानबे सेंट्रल एम्प्लॉई हैं और साठ हज़ार बत्तीस साठ बत्तीस सात सौ अड़सठ स्टेट गवर्नमेंट एम्प्लॉई हैं जो कि एन पी एस इस जो स्कीम के अंदर है एक्सेप्ट। देखो वेस्ट बंगाल जो है उसने एन पी एस ज्वाइन नहीं किया है, वेस्ट बंगाल की अलग पेंशन स्कीम है। बहुत सारे बच्चों को जो फ्रेशर हैं, इवन बहुत सारे जो लोग हैं उनको ये नहीं पता होगा कि यार वेस्ट बंगाल ने क्यों एक्सेप्ट नहीं किया। पता ना होने का कोई वैलिड रीज़न नहीं है। देखो बहुत सिंपल सा है कि अब ये पता नहीं होना कोई ऐसा नहीं है, आपने वो चीज़ सुनी है तो आपको आएगा, नहीं आई है तो किसी ने बताया होगा तो आएगा, कोई इसमें ये बड़ी बात नहीं है कि आएगा ही नहीं, ठीक है। कहने का मतलब ये है कि देखो सेंट्रल गवर्नमेंट में हमारा किसका रूल है, बीजेपी का रूल है भाई साहब। सेंट्रल गवर्नमेंट में किसका रूल है, बीजेपी का रूल है। अब जो वेस्ट बंगाल में है वो दीदी की सरकार है, वहाँ वेस्ट बंगाल की सरकार। Now move to the next page. जैसा मैंने बोला वेस्ट बंगाल और ये है तो बहुत सारे जो स्टेट हैं वो सेंट्रल गवर्नमेंट की नहीं मानते, वो अपनी पेंशन स्कीम चलाते हैं। इस ऐसे ही जो पॉलिसी भी होती हैं, बहुत सारी स्कीम होती हैं, जल जीवन मिशन, वो वेस्ट बंगाल ऑप्ट नहीं करता। इसमें ऐसा कोई रीज़न नहीं है कि वेस्ट बंगाल क्यों नहीं करता। चलिए नेक्स्ट है पेज नंबर नाइन। जब भी आप अपना आंसर लिखें तो हेल्थ सेक्टर में एक आंसर लिख सकते हैं। वर्ल्ड बैंक भारत को एक बिलियन देने वाला है हेल्थ सेक्टर में। सोचो कितनी बड़ी बात है। जब भी हेल्थ सेक्टर के बारे में बात आए तो आपको ये पॉइंट लिखना है कि जो वर्ल्ड बैंक है वो एक बिलियन डॉलर देगा भारत को हेल्थ सेक्टर में। आने वाले पेंडेमिक जो आ सकते हैं, हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर को बढ़ाने के लिए भारत उसको यूज़ कर सकता है। एक बिलियन डॉलर एक साथ नहीं मिलेंगे, 500 मिलियन डॉलर आपको। The lending will be divided into two complementary loans of 500 millions each, right. Now अब इसमें एक बिलियन डॉलर में फ़ायदा कैसे होगा? बैंक सपोर्ट करेगा। देखिए इंडिया फ्लैगशिप एक स्कीम है। फ्लैगशिप का मतलब क्या होता है कि एक ऐसी कि हर एक स्कीम के आगे फ्लैगशिप स्कीम नहीं लगता। फ्लैगशिप स्कीम उसी स्कीम के आगे लगता है जो उस सरकार की मेन प्रायोरिटी लिस्ट में हो। तो प्रधानमंत्री Ayushman Bharat health infrastructure mission, Ayushman Bharat आप सबको पता है क्या है। इसमें एक पर्सन को असिस्टेंस दिया जाएगा, फाइनेंशियल असिस्टेंस दिया जाएगा, ठीक है। अगर उसको सेकेंडरी या टर्शरी, जैसे फ्रैक्चर हो गया पाँव, उन्होंने कहा कि रेफ़र करना है इसको, तो उसमें कुछ पैसे मिलते हैं अगर आपने आयुष्मान कार्ड बनाया है तो। देखिए 2021 में आयुष्मान, प्रधानमंत्री आयुष्मान भारत हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर बना, तो इसके चलते हुए भारत इसमें खर्च करेगा ताकि पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर, थोड़े से हॉस्पिटल बनाना, स्टाफ वगैरह वगैरह। आंध्र प्रदेश, केरला, मेघालय, उड़ीसा, पंजाब, तमिलनाडु, उत्तर प्रदेश में खर्चा किया जाएगा। मोस्ट प्रायोरिटी राज्य यही रहेंगे। और मैं कहूँगा धीरे धीरे भारत भी जो है हेल्थ सेक्टर में आगे बढ़ेगा। और 500 मिलियन डॉलर हम enhanced health service delivery programme में भी चलाएँगे। Will support government effort to strengthen service delivery through a redesign primary health care model. लोगों को दवाइयाँ यहाँ पर घर में देने की भी बात की जा रही है। नेक्स्ट, पहली बार ऐसा हुआ कि चाइना के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं वो आते हैं और इस बार एक अच्छी बात है कि भारत जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंटशिप कर रहा है और जी ट्वेंटी में वो देश हैं जो बहुत ज़्यादा डेवलप्ड देश हैं, पूरा विकसित देश हैं और विकासशील देश भी हैं, डेवलपिंग कंट्रीज़ भी हैं। और इस बार यहाँ पर चाइना ने कहा कि बॉर्डर इश्यू को हम प्रॉपर प्लेस में रखेंगे, ऐसा यहाँ पर बोला गया। और साथ ही साथ चाइना ने ये भी बोला कि हमें लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल में भी नॉर्मलसी चाहिए, जो कि देखिए चाइना यहाँ पर आपको खुद जहाँ एक वक्त के लिए चाइना बात भी नहीं करना चाहता था, स्टेटमेंट जारी नहीं करता था, वहाँ एक बहुत बड़े मंत्री जो कि external affair minister S Jaishankar के साथ चाइना के काउंटर पार्ट हैं external affair minister Qin Gang, वो नई दिल्ली में आते हैं और बात करते हैं कि किस तरह से बॉर्डर इश्यू को रिजॉल्व किया जा सके। एक अच्छी बात है। और साथ ही साथ आ, इस बार रशिया ये भी चाहता है, देखिए रशिया के दोनों मित्र हैं, चाइना भी मित्र है और भारत तो ट्रेडिशनल फ्रेंड है ही, तो रशिया ये चाहता है कि चाइना और भारत भी एक साथ क्लोज हो जाए। एक जियोपॉलिटिकल नेचर में एक बहुत बड़ी बात हो जाएगी। कूनो नेशनल पार्क मध्य प्रदेश में ये नेशनल पार्क है और बोला जा रहा है कि ये 20 जो चीता लाए गए हैं यहाँ पर अनसुटेबल हैं उसके लिए, क्योंकि यहाँ पर प्रे हैं ही नहीं, ऐसा साइंटिस्ट ने बोला।
तो बात आती है जब सस्टेन करने की, तो तब एक किसी भी पार्क को बनाया जाता है इस तरीके से कि हाँ भाई चीता आने वाले हैं तो उस चीज़ को साइंटिफिक चीज़ें बताएं कि हाँ भाई साहब प्रे होने चाहिए एग्जैक्ट नंबर में, ताकि एक जो फूड साइकिल है वो चलते रहे। बट कूनो नेशनल पार्क में अभी थोड़ी सी डिफ़िकल्टी आ रही है, क्योंकि देखिए दो जगह से यहाँ पर चीता लाए गए, एक है साउथ अफ्रीका, एक है नामीबिया, राइट। बट आपको कूनो नेशनल पार्क ये याद रखना है मध्य प्रदेश में है। अब यहाँ पर एक बहुत बड़ी बात है, नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी ने प्रॉपर्टी को अटैच कर लिया, सीज कर दिया Pakistan based listed terrorist Basit Ahmad Reshi in Jammu and Kashmir Baramulla में। जम्मू एंड कश्मीर एक केंद्र शासित प्रदेश है और जम्मू एंड कश्मीर में एक जगह है बारामुल्ला। तो यहाँ पर एक बसित अहमद रेशी के नाम का बंदा था, माना जाता है ये एक टेररिस्ट है पाकिस्तान बेस्ड। तो एनआईए ने इस बंदे की जम्मू एंड कश्मीर में प्रॉपर्टी को सीज कर दिया। एनआईए ने कहा कि ये एक टेररिस्ट है और यूएपीए के एक्ट के अंदर एक टेररिस्ट है और एनआईए ने इसकी क्या कर दी, ज़मीन जब्त कर दी। साथ ही साथ इसकी जो एग्रीकल्चर लैंड है 9.25 मरलाज अंडर the act, वो भी जो क्या करे ये उसकी यूनिट है, ठीक है, वो भी जब्त कर ली गई। तो एक और एडिशनल फैक्ट, उत्तराखंड में जो ज़मीन मापी जाती है वो मुट्ठी नाली में मापी जाती है, वैसे ही जम्मू एंड कश्मीर में मरला में नापी जाती है, ठीक है। अगर मरला के बारे में बात करूं तो 160 ही मरला यानी कि होता है एक एकड़, ठीक है। तो यहाँ पर से हम डिस्कस कर लेते हैं एनआईए के बारे में। एनआईए यानी कि नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी, और एनआईए एक्ट 2008 में आया था। ये एक केंद्रीय एजेंसी है, यानी कि मतलब केंद्र सरकार के पूरे नियम मानती है और जो केंद्र सरकार कहेगी वही ये मानेगी। इसका मेजर काम क्या है, इस बॉडी का मेजर काम है कि भारत की जो सॉवरेनिटी, सिक्योरिटी, इंटीग्रिटी है उसको मेंटेन करना, राज्यों की सिक्योरिटी को मेंटेन करना और दूसरे देशों के साथ फ्रेंडली रिलेशन कैसे बनाए जा सकते हैं वो मेंटेन करना। साथ ही ये एटॉमिक न्यूक्लियर फैसिलिटीज़, अगर कहीं पर फर्जी नोट जो हैं, मैं कहूँगा अगर आपने वेब सीरीज़ फर्जी नहीं देखी तो आप देख सकते हैं उसे। तो जो फर्जी नोट किस तरह से सर्कुलेट होते हैं विद इन इंडिया, उसके हर एक राज्य में, वो फर्जी वेब सीरीज आपको अमेजॉन प्राइम में मिल जाएगी, आप उसको भी देख सकते हैं, राइट। साथ ही साथ इसका ऑब्जेक्टिव है कि आप टेरर को कॉम्बैट करें। इसका हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में, ब्रांचेज हैं हैदराबाद, गुवाहाटी, कोची, मुंबई, लखनऊ, रायपुर, राइट। साथ ही साथ एनआईए मैंने कहा 2008 में आया था, आप सबको पता है एनआईए की पूरी हिस्ट्री।
एनआईए के पीछे एक रीज़न है कि 2008 में मुंबई टेरर अटैक भी हुआ था, तब एक सेंट्रल एजेंसी की ज़रूरत थी, तो एनआईए बना दिया गया। तो एनआईए को और ज़्यादा पावर दे दी गई 2019 में। पार्लियामेंट ने कहा कि आप बैंक नोट जो फर्जी हैं उसको तो पकड़ोगे, साथ ही साथ ह्यूमन ट्रैफिकिंग जहाँ बच्चों की खरीद फरोख्त होती है, साइबर टेररिज्म, आप उसमें भी एक्सक्लूसिव आपका रोल रहेगा। साथ ही साथ अगर एनआईए किसी को, जैसे अभी बसीत अहमद रैशी को उसकी ज़मीन जब्त कर ली, अगर उसको पकड़ लेते तो स्पेशल कोर्ट में उसको ले जाते, ठीक है, उसको स्पेशल कोर्ट में ले जाया जाता एनआईए के, राइट। स्पेशल कोर्ट में कौन होगा? एक केंद्र सरकार का बंदा होगा जिसके chief justice of high court appoint करेंगे। साथ ही साथ अगर where any question arises as the jurisdiction of special court, it shall be referred to as central government whose decision in the matter shall be final. अगर जो स्पेशल कोर्ट एनआईए ने जिसको खरीद खरीद मतलब गिरफ्तार किया है, स्पेशल कोर्ट ने जो भी डिसीजन सुनाया, अगर किसी बंदे को लगा कि हाँ भाई मैं फर्दर अपील करना चाहता हूँ, तो आप केंद्र सरकार को ही अपील कर सकते हैं, जिसका जो डिसीजन होगा वो फाइनल होगा, राइट। चलिए नेक्स्ट है पेज नंबर टेन। देखिए एक बहुत नेगेटिव न्यूज़ है, भारत की एक कंपनी है गुड़गांव की, मान के चलो नोएडा की, तो वहाँ कुछ लोगों ने एक फार्मास्यूटिकल कंपनी खोली, तो उन्होंने कफ सिरप बनाई। तो जब कफ सिरप बेची गई तो यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका कहता है कि गाम्बिया में जो लोगों की डेथ हुई है इसी कफ सिरप की वजह से हुई है, क्योंकि ये एडल्ट्रेज है, इसमें मिलावट वाली कफ सिरप है। सिमिलरली अगर बताऊँ तो उज्बेकिस्तान में, जो सेंट्रल एशिया का एक देश है, जैसे होते हैं ना कजाकिस्तान, तजिकिस्तान, वैसे ही है उज्बेकिस्तान या उज्बेकिस्तान। उज्बेकिस्तान में अठारह बच्चे की डेथ हो गई क्योंकि यही नोएडा वाली फर्म ने यहाँ पर कफ सिरप बेची थी। एक नेगेटिव न्यूज़ है और भारत को इस सेक्टर में बहुत अच्छा अभी काम करना चाहिए। India score 74.4 in the World Bank index on working women एक बहुत बड़ी बात है। The laws affecting the Indian working women pay and pension do not provide for equality with Indian man. Bharat में जो लड़के हैं उनको ज़्यादा सैलरी मिलती है, लड़कियों को कम सैलरी मिलती है अगर किसी भी सेक्टर में देखें। बट अगर एज कंपेयर अगर आप देखेंगे गवर्नमेंट सेक्टर में, गवर्नमेंट सेक्टर में जहाँ पर महिलाएँ और पुरुष की सेम सैलरी होती है वैसे, बट प्राइवेट सेक्टर में ऐसा नहीं होता है। Dragging India's score in World Bank in the index life cycle of working women down to 74 out of possible 100। बहुत बुरी कंडीशन अभी है।
सेवेंटी फोर पॉइंट फोर। देखिए अब मैं थोड़ा सा वो बता देता हूँ। A score of 100 on the index means that women are on equal standing with men all the eight indicators according to World Bank Women Business and Law Report 2023। ये रिपोर्ट याद रख लो, World Bank Women Business and Law Report 2023। इसके हिसाब से भारत को 74.4 दिया है आउट ऑफ 100। 100 का मतलब इक्वल सैलरी, बट, अ, जो है 74 है, अभी बहुत आगे बढ़ना है भारत को। अ, मुंबई को एक मेन बिजनेस सिटी के रूप में देखा जाता है और मैं कहूँगा बहुत ऐसे मेट्रोपॉलिटन शहर है जहाँ पर ऐसी सुविधाएँ होनी चाहिए और इंडिया को अपनी रैंकिंग इंप्रूव करने के लिए इक्वलिटी मेंटेन करनी चाहिए। पेज नंबर ग्यारह, वर्ल्ड रशिया ट्राई करना चाहता है इंडिया और चाइना को, जो मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ। नोबेल पीस प्राइज विनर हैं बियालात्स्की, उनको 10 साल के लिए जेल में डाल दिया गया है। और बात है मॉस्को की, और माना जाता है कि इन्होंने क्राइम को फाइनेंस किया था, पॉलिटिकल मोटिवेटेड है ऐसा बोला गया था इनका जो प्रोटेस्ट है, जो कि सही नहीं है। ट्वेल्थ है page number, service activity hit 12 year high in February, PMI signal. PMI क्या होता है? परचेजिंग मैनेजर इंडेक्स। अब देखो यहाँ पर कितना है, 59.4 फरवरी में, और जनवरी में कितना था, 57 था देखो यहाँ पर, और ये 59 है, बढ़ गया ना। तो पीएमआई के बारे में बता देता हूँ ये क्या है, फिर उसके बाद हम अपना आज का न्यूज़पेपर डिस्कशन ख़त्म करेंगे। ये ऑलरेडी बहुत बड़ा डिस्कशन है, ठीक है। तो मैं आपको पीएमआई के बारे में बताता हूँ। पीएमआई यानी कि purchasing manager index, GS paper 3 growth and development में पूछा जाता है। पीएमआई होता क्या है? एक सर्वे बेस्ड मेजर है। सिंपल सी बात है, कुछ लोग जाएँगे, सरकार के लोग दुकानदारों से पूछेंगे, भाई साहब इस बार की सेल अच्छी थी या पुरानी सेल अच्छी थी? तो अगर वो लोग कहेंगे कि हमारी अच्छी थी, देखो 50 से ज़्यादा होगा तो अच्छी सेल थी पिछले बार से, 50 तक है वही सेल सिमिलर, 50 से कम है तो कम सेल हुई। तो पीएमआई कुछ इसी तरीके का है, मतलब सर्वे बेस्ड इंडिकेटर। समझ में आ रहा कि मतलब लोग पूछेंगे सरकार के लोग और पीएमआई जनरेट करेंगे। बट इससे फ़ायदे होते हैं कि पता चल जाता है जीडीपी ग्रोथ अच्छी है या नहीं, इन्वेस्टर को पता चल जाता है कि मार्केट अच्छी चल रही है या नहीं, राइट। केंद्र सरकार को पता चल जाता है मार्केट अच्छी चल रही है या नहीं चल रही है, राइट। तो आज की इस वीडियो में हम इतना ही करेंगे। Thank you, have a nice day.
Okay, hey all right and welcome to all in today's discussion. Now देखिए 4 मार्च का ऑलरेडी कर चुके हैं, इसके पीछे है 5 मार्च का। तो विदाउट मूविंग फर्दर स्टार्ट करते हैं आज का डिस्कशन। सबसे पहले यहाँ पर देखिए <clears throat> ये जो है संडे का न्यूज़पेपर है और 5 मार्च का है। जो हमारे काम का है वो सिर्फ हम करेंगे। देखिए China takes lead in mapping the deep, इसका मतलब क्या है? ये देखिए ये क्या बोला जा रहा है कि a bid for global scientific prestige and the promise of finding mineral wealth are spurring the country ocean exploration efforts. आप सबको पता होगा, अगर पॉलीमेटेलिक नोड्यूल्स के बारे में बात करें, पीएमएन पॉलीमेटेलिक नोड्यूल्स, जिसमें बहुत सारे मेटल्स मिलते हैं समुद्र के अंदर, तो इंडियन ओशन ने यूनाइटेड नेशन क्लॉज से क्या लिया था कि हमें समुद्र में एक्सप्लोर करना है। तो अब धीरे-धीरे क्या करने लगी चाइना, चाइना कहने लगी कि हाँ ये तो भाई अगर समुद्र में तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं ओशियन में जो अभी तक नहीं मिली हैं, राइट। तो उसको ढूंढना, एक्सप्लोर करना, बहुत सारे मेटल्स को लेना, जीडीपी पे भी, जीडीपी पे भी कंट्रीब्यूशन करेगा, साथ ही साथ एक ग्लोबल साइंटिफिक प्रेस्टीज का भी मामला है, क्योंकि बहुत कम एक्सप्लोर हुआ है ओशियनिक सरफेस, राइट। तो इसके चलते हुए यहाँ पर ये पूरा चाइना के बारे में बता रहा है कि चाइना ने क्या-क्या किया है और क्या-क्या चीज़ें हैं। बस सिर्फ हम वही चीज़ इसमें पढ़ेंगे जो हमारे काम की होगी। देखो चाइना यहाँ पर ये बोल रहा है कि China ability to enter the world deepest ocean to carry out scientific exploration and research and reflect the nation comprehensive strength in marine high technology field. मतलब अगर डीपेस्ट, अ, ओशन के बारे में बात करें, वर्ल्ड का डीपेस्ट है मरियाना ट्रेंच। कौन सा है? मरियाना ट्रेंच है, और ये पैसिफिक ओशी-, पैसिफिक ओशियन में है, ये डायरेक्टली पूछा जा सकता है, ठीक है। और इस पे चाइना आगे बढ़ने की सोच रहा है। अभी तक मैं बात करूँ सिर्फ यूएस यानी कि United States of America, France, Russia, ऐसी कैपेबिलिटीज़ हैं, अ, जो डीप सी एक्सप्लोर कर सकती हैं। किसमें? सिर्फ 3 देशों में, यूनाइटेड स्टेट्स, फ्रांस और रशिया। अब चाइना भी सोच रही है कि हमारे जो साइंटिस्ट हैं बहुत तगड़ा काम कर रहे हैं, तो चलो ठीक ही है। तो अभी तक सिर्फ 3 देश हैं, ठीक है। बाकी मरियाना ट्रेंच में भी डीपेस्ट एक्सप्लोरेशन करने की बात की जा रही है, right. Now move to the next news, it is about the ICMR. ICMR rising cases of cough and fever linked to influenza subtype AH3N2। बहुत सारे लोगों को कफ हो रहा है और बहुत ज़्यादा बुखार तेज़ी से हो रहा है, बढ़ते हुए केसेस हैं। तो उन्होंने कहा कि एक इस तरह का, का इन्फ्लुएंजा है जिसका सबटाइप नेम रख देते हैं वो A H three N two, right.
तो ऐसा किसने बोला? आईसीएमआर ने, Indian council of medical research. बहुत बड़ी ये इंस्टीट्यूट है। ऐसा क्यों अभी मैं बताऊंगा। तो जो अभी सिंपल सी बात है, देखो ऑल ओवर इंडिया में जब भी कोई ऐसी तेज़ी से कोई बीमारी बढ़े, कोई डिजीज़ फैलने लगे, कोई सब टाइप बढ़ने लगे, सब टाइप इन्फ्लुएंजा, सब टाइप का मतलब होता है, एक तो इन्फ्लुएंजा होता है जिसकी वजह से बहुत तेज़ सर दर्द हो रही है, सपोज मान के चलो, उसका सब टाइप का अलग नाम है, जैसे A H three N two है ना, तो साइंटिस्ट ने रखा है A H four N four, तो उससे मे बी बुखार आ रहा है। तो ये सब टाइप है, आपको नाम याद रखने की ज़रूरत नहीं है, बट आपको याद रखना है इसमें वो बॉडी जिसने ऑल ओवर इंडिया में बताती है कि भाई साहब हाँ ये इन्फ्लुएंजा है, तो वो है आईसीएमआर। तो आईसीएमआर के 30 से ज़्यादा वायरल रिसर्च और डायग्नोस्टिक लेबोरेटरीज़ है, और मतलब ऑल ओवर इंडिया में जितनी भी बीमारी फैल रही हैं उसको चेक करने का काम आईसीएमआर का है। मैं आपको आईसीएमआर के बारे में थोड़ा सा बता देता हूँ। अब ये सब चीज़ें आपको टेलीग्राम में फ्री में मिल जाएंगी। देखो आपको टेलीग्राम में सिविल योगी और पंकज बोहरा ऑफिशियल सर्च करना है। पंकज बोहरा ऑफिशियल में हाईलाइटेड वर्जन भी होगा और जो जो हाईलाइट की हैं वो चीज़ें आपको फ्री में मिल जाएंगी। 5 मार्च में सबसे पहले आईसीएमआर कर लेते हैं। देखिए ये सबसे एपेक्स बॉडी है, मतलब टॉप की बॉडी है। अगर ऑल ओवर इंडिया में जितने भी बायोमेडिकल रिसर्च हो रही हैं, तो ये भी कहा जा सकता है कि वर्ल्ड की ओल्डेस्ट ये बायोमेडिकल रिसर्च इंस्टीट्यूट भी है। इसको भारत सरकार फंडिंग देती है, मतलब पैसा देती है through the department of health research और ministry of health and family welfare के अंदर ये काम करता है, ठीक है। अब ऑल ओवर इंडिया के जब भी हम बारे में बात करते हैं तो आईसीएमआर के 26 नेशनल इंस्टीट्यूट हैं, 26, ठीक है, 26 से ज़्यादा भी हैं। मैंने जैसा पहले भी बताया था आईसीएमआर ऑलरेडी इंडिया में जैसे टीबी हो गया, जैसे ट्यूबरक्लोसिस कहते हैं, लेप्रोसी, कुष्ठ रोग हो गया, कॉलरा हो गया, डायरिया हो गया, जैसे हो जाते हैं ना, लूज मोशंस होने लग जाते हैं, अचानक से पेट खराब हो जाता है। वायरल डिजीज़ है जैसे एड्स है, acquired immuno deficiency syndrome, malaria, काला ज्वर। तो कहने का मतलब समझ में आ रहा, आईसीएमआर क्या करता है, उसके ऑल ओवर इंडिया में 26 नेशनल इंस्टीट्यूट हैं। आपको आईसीएमआर से रिगार्डिंग सिर्फ ये याद रखना है कि ये ministry of health and family welfare इसको पूरा सपोर्ट करती है। काउंसिल ये भी देखती है कि यार भारत में न्यूट्रिशनल डिसऑर्डर तो नहीं है, right, maternal child health control, fertility control तो नहीं है, ये भी चेक करता है कौन, ICMR. Now move to the next news. आपको ये नहीं करना, ये नहीं करना, ये वाला नहीं करना और ये वाला नहीं करना। तो पहला पेज कंप्लीट। चलिए move to the next page. Next page में देखो I love Sisodia, एलजी, पूरा क्रिमिनल और पॉलिटिकल न्यूज़ हैं जो ना तो हमारे UPSC में काम आएंगी ना ही स्टेट पीसीएस में, राइट। नेक्स्ट है page number 3, migrant labourers stay off work, Tamil Nadu industries in panic. अब तमिलनाडु देखिए, बहुत सारे हिमाचल प्रदेश, अ, नॉर्थ के बहुत सारे लोग साउथ में जाते हैं पैसा कमाने के लिए। वैसे ही बहुत सारे अभी तमिलनाडु की सरकार ने कहा है कि जो माइग्रेंट लेबरर्स हैं नॉर्थ के, ठीक है, उन जैसे किसी ने होटल खोला होगा, कोई काम करता होगा, उनको देखिए बहुत सारी अफवाह फैलाई जा रही है कि माइग्रेंट लेबर्स को भगाया जा रहा है। तो अभी तमिलनाडु की सरकार ने कहा है कि पैनिक करने की, सरकार ने बोला है, ठीक है, सरकार ने बोला है कि पैनिक करने की ज़रूरत नहीं है, हम एक अच्छे रूल, अ, बनाएंगे फॉर माइग्रेंट लेबरर्स, राइट। ओके, ये अपना नहीं करना, ये भी नहीं करना। क्लासीफाइड देखो, कुछ काम का नहीं है क्लासीफाइड में। पेज नंबर 5 में sensitise so we don't see them around, ये हमारा कुछ काम का नहीं है, देखो पूरा एडवर्टाइज है। पेज नंबर 6 में देखो, मैंने कहा अभी नॉर्थ ईस्ट में इलेक्शन चल रहे हैं, तो त्रिपुरा, मणिपुर, मिजोरम, मेघालय, ये सब इलेक्शन वाली बातें हैं, इलेक्शन वाली बातें हैं, ठीक है। अ, vote by caste community, Hindu upper caste, Hindu OBC, Hindu Dalit, Hindu ST, Muslim, ये हर जगह का सेम ही सीन है कि यार अगर कहीं पर भी, आ, इलेक्शन हो रहे हैं तो कास्ट बेस्ड एक बहुत ज़्यादा कास्ट बेस्ड एलिमेंट मैं कहूँगा बहुत हद तक रोल प्ले करता है जब भी वोटिंग की बात की जाती है, राइट। देखिए page number 7, Brus becomes visible but their fight for identity continues, ठीक है, आपको यह भी काम करने की ज़रूरत नहीं है। वही है त्रिपुरा इलेक्शन, नॉर्थ ईस्ट का इलेक्शन है, ये कुछ नहीं है, पूरा इलेक्शन यहाँ दिया। पर पेज नंबर 8 हमारे काम का है। ऑस्ट्रेलिया जापान के पीएम विजिट करने वाले हैं भारत में क्वाड समिट होने से पहले। एक, अ, मैं कहूँगा यार बहुत पॉजिटिव बात है, अभी टेस्ट क्रिकेट भी चल रहा है, ऑस्ट्रेलिया के पीएम भी आते हैं, अ, वो भी मिलते हैं। तो बायलैटरल जब भी मीटिंग होती है हमारी ऑस्ट्रेलिया और जापान, तो हमारे एक, अ, बहुत अच्छे ट्रेडिशनल रिलेशन है रशिया के साथ, जापान के साथ, ऑस्ट्रेलिया के साथ, right, United States of America के साथ। इवन रशिया तो हमसे ये चाह रहा है कि इंडिया और रशिया भी क्लोज आ जाएं ताकि हमारी इकोनॉमी और ज़्यादा बढ़े। अ, एक हम इसका फ़ायदा उठा सकते हैं ट्रेड के रिस्पेक्ट में एंड सेकंड कल्चर के रिस्पेक्ट में, क्योंकि हमारे बुद्धिज़्म जो रिलीजन है वो बहुत हद तक चाइना के ट्रेवलर्स ने मेंशन किया और बहुत हद तक बुद्धिज़्म फैला भी है, राइट। तो एक कल्चर के बेसिस पे, एक ट्रेड के बेसिस पे हम इसको एज ए पॉजिटिव एलिमेंट ले सकते हैं इंडिया के पर्सपेक्टिव में। साथ ही साथ अभी चलने वाला है इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का दौर, और मैं कहूँगा कि इंडिया और चाइना ऐसे छोटे-छोटे कैटेगरी में बायलैटरल जो है समझौता कर सकता है। बट मैं यहाँ पर बात करने वाला हूँ क्वाड समिट की। क्वाड एक बहुत अलग तरीके का समिट है, बट उससे पहले ऑस्ट्रेलिया और जापान के पीएम भारत में आने वाले हैं मिस्टर मोदी से मिलने, और वेरियस कैटेगरी में जैसे कि टेक्नोलॉजी, डिफेंस है, एजुकेशन है। मैं साथ ही साथ ये भी बता दूँ कि ऑस्ट्रेलिया की दो यूनिवर्सिटीज़ गिफ्ट जो सेंटर है गुजरात में खुलने वाली हैं, और बहुत बड़ी बात है कि एजुकेशन के एकेडमिक लेवल पे भी हम जो है समझौता कर रहे हैं। बट मैं आज यहाँ पर बात करूँगा क्वाड समिट की। यहाँ पर यही बात करते हैं, our relationship with India is strong but it can be stronger. हमारा मजबूत तो है और इसे बढ़ावा दिया जा सकता है। बट मैं यहाँ पर बात करूँगा क्वाड समिट जब चारों देशों के लीडर मिलेंगे। अब ये क्वाड समिट एक तरह से मैं डायरेक्टली बताऊँ तो चाइना को काउंटर करने के लिए बनाया गया है। जिस तरह से चाइना इंडियन ओशियन में, पैसिफिक ओशियन में अपना डोमिनेंस शो कर रहा है, defensive strategy, attacking strategy show कर रहा है, उसके बेसिस पर हमने क्वाड बनाया। तो चलिए क्वाड को जान लेते हैं, क्वाड है क्या। क्वाड, क्वाड का मतलब होता है quadrilateral security dialogue. GS paper two global grouping में डायरेक्टली पूछा जा सकता है। क्वाड मैं कहूँगा ये एक तरह का इनफॉर्मल स्ट्रेटेजिक डायलॉग है। इसमें टोटल चार देश हैं जो चाइना के दुश्मन होंगे। सिंपल सी बात बता देता हूँ आपको, लिखना नहीं है कि चाइना के दुश्मन है वो। क्वाड्रिलेटरल सिक्योरिटी डायलॉग एक इनफॉर्मल स्ट्रेटेजिक डायलॉग है जो कि भारत चाइना का अपोजिशन, सिंपल सी बात है, यूएसए से किसको पंगे, चाइना के। जापान, मैं कहूँगा एक वक्त के लिए इंडिया पाकिस्तान की जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो सकती है, बट जापान और चाइना की कभी नहीं होगी। ऑस्ट्रेलिया, राइट, ये चारों ऐसे देश हैं, शेयर्ड ऑब्जेक्टिव है, ताकि वो चाहते हैं कि जो इंडियन और पैसिफिक ओशियन वाला रीजन है जिसमें कि आने वाले समय में बहुत हद तक ट्रेड किया जा सकता है, उस वाले आ, जो मार्ग को फ्री, ओपन और प्रॉस्परस बनाया जाए। ठीक है, फ्री, ओपन और प्रॉस्पेरस बनाया जाए, ये क्वाड ग्रुप्स की पूरी बात की जाती है। अब चलिए क्वाड ग्रुप का जो आइडिया होता है वो आया कहाँ से। क्वाड का आइडिया आता है सबसे पहले जापानी जो प्राइम मिनिस्टर हैं शिंजो एबे 2007 इनके पास, और ये कहते हैं कि धीरे धीरे हम क्या करेंगे। However the idea could not move ahead with Australia pulling out of it apparently due to Chinese pressure. देखो जापान के पीएम बोलते हैं कि भाई साहब एक ग्रुप बनाना चाहिए जिसमें हम चाइना को काउंटर कर पाएंगे। नाउ चाइना ये कहता है कि due to China pressure Australia क्या करेगा, ऑस्ट्रेलिया क्वाड ग्रुप से हट रहा है, ठीक है, क्वाड ग्रुप से हट रहा है। तो आइडिया तो हमारा जापान का कब आया था, जापान को आइडिया आया था प्राइम मिनिस्टर शिंजो एबे को 2007 में, बट ऑस्ट्रेलिया को वो ज्वाइन कराना चाहते थे, अपेरेंटली चाइना के प्रेशर से ऑस्ट्रेलिया हट गया। हाँ, sorry for the pause. Now देखिए, मैंने ये बोला था कि जापान के पीएम को ये आइडिया आया था 2007 में, बट चाइना ने ऑस्ट्रेलिया को ज्वाइन करने नहीं दिया था। देखो सोचो इतना ज़्यादा प्रेशर कीजिए यार, चाइना ने बोला और ऑस्ट्रेलिया ने ज्वाइन नहीं किया, इसके पीछे के बहुत बड़े रीज़न हैं, जिसमें बहुत सारा एक तो डेप्ट भी आता है कि कर्ज दिया था, दूसरा इंडो पैसिफिक रीजन में बहुत सारे ट्रेड अभी चलते रहते हैं, तो उसके बेसिस पे चाइना ने प्रेशराइज़ किया था। बट 2012 में शिंजो एबे ने दोबारा ये आइडिया बोला कि हमें इंडो पैसिफिक रीजन को फ्री और सेफ बनाना है। तो 2017 में इंडिया, यूएस, ऑस्ट्रेलिया, जापान, इन लोगों ने बोला कि हम क्वाड बना लेते हैं। 2017 में आया ये आइडिया, ठीक है। 2017 में क्या आया, इंडिया है, यूएस है, ऑस्ट्रेलिया है और जापान है, उसने क्वाड बना दिया, राइट। और क्वाड नेशन और चाइना के बारे में अगर मैं बात करूं कि यूएसए, देखो यूएसए के साथ पंगे हैं, ऑस्ट्रेलिया के साथ पंगे हैं, जापान के साथ, इसमें वही चीज़ लिखा होगा, टेरिटोरियल डिस्प्यूट है, टेरिटोरियल डिस्प्यूट है, तभी इन चारों देशों ने क्या बनाया, क्वाड बनाया, राइट। तो यही चीज़ें यहाँ पर है। At the end way forward यहाँ पर ये बोला जाता है कि क्वाड को और अच्छे से देखना चाहिए, फ्री और ओपन इंडो पैसिफिक को स्लोगन में ही नहीं रखना चाहिए, ज़्यादा उसको मेंशन भी करना चाहिए। Now move to the next point, government to decide among F oblique eighteen Super Hornet Rafale M. यहाँ पर नेवी को अपने डिफेंस इक्विपमेंट बढ़ाने हैं, तो गवर्नमेंट ने डिसाइड किया एफ एटीन सुपर हॉर्नेट और राफेल एम हम नेवी को भी दे देंगे। Now next, with overfishing great sea horses bolt from Coromandel coast, और सी हॉर्स के फॉसिल्स भी मिले हैं। और यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि एक्स्ट्रा फिशिंग करने से दूसरे जो मरीन लाइफ हैं उसको ख़तरा हो जाता है, ठीक है। देखिए यहाँ पर एक बड़ी बात ये देखिए किस पिरामिड लाइक स्ट्रक्चर आपको देखने को मिल रहे हैं। तो आसाम में ये देखने को मिल रहा है आपको, आसाम में इनको मोइदम्स और मैडम्स कहते हैं। तो जो ये पिरामिड लाइक स्ट्रक्चर है, तो आसाम के पिरामिड लाइक स्ट्रक्चर हैं जिनको मोइडम्स मैडम्स कहते हैं। तो ये टेक्निकल रिक्वायरमेंट पूरी कर रहे हैं यूनेस्को के वर्ल्ड हेरिटेज सेंटर के हिसाब से कि हाँ इसको प्रोटेक्ट किया जाना चाहिए। अब ये हैं क्या, आपको ये ईस्टर्न आसाम में मिलेंगे और 90 से ज़्यादा मोइडैम्स हैं। ये होते क्या थे पहले? ये माउंड बरियल सिस्टम है किसी को दफनाने के लिए। Of the Ahoms who ruled large swathes of the present day state and beyond for some 600 years until the advent of British in the 1820s. जब तक आसाम में ब्रिटिशर्स नहीं पहुँचे तब तक जो अहोम जाति थी, बहुत बड़ी जाति थी, वो यहाँ पर रहती थी और उनके ही यहाँ पर आ, जो रिमेनिंग्स हैं, बरियल्स हैं, उनको बरी किया गया था यहाँ पर। और 90 से ज़्यादा मोइडम्स यहाँ पर हैं और ये हर एक कंडीशन फुलफिल करते हैं इसको UNESCO world heritage centre heritage site declare करने के लिए, राइट। तो जो नॉमिनेशन है मोइडैम्स का, the mound burial system of the Ahom dynasty met all the technical requirements outlined in the operational guideline concerning completeness check of the nomination to the world heritage list. तो समझ में आ रहा है? तो छोटी सी बात है, आप कहोगे ईस्टर्न आसाम में ऐसे पिरामिड लाइक स्ट्रक्चर हैं जो अहोम डायनेस्टी उसमें रूल किया करती थी, तो वहाँ के जितने लोगों वो थे उनको बरी किया जाता था। अब ये पिरामिड लाइक स्ट्रक्चर बन गया और ये सभी टेक्निकल रिक्वायरमेंट फुलफिल करता है यूनेस्को हेरिटेज साइट की, राइट। वर्ल्ड लेवल पे बारे में बात करते हैं। Civilian flee embattled town Ukrainian pull out loom वही चल रहा है, पर हम बात करेंगे यहाँ पर United Nation nuclear provision sign कर रहा है ईरान के साथ। और यहाँ पर बताया गया राफेल मरियानो ग्रॉसी जो हेड हैं इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी के, decline to comment on his discussion during a press conference. देखो ईरान, ईरान न्यूक्लियर एनरिचमेंट करता है जिसके बेसिस पर दूसरे देशों को नुकसान है, तो यूनाइटेड नेशन के जो न्यूक्लियर वॉचडॉग हैं उनके हेड मिले ईरान प्रेसिडेंट से, बोला गया कि आप एनरिचमेंट को थोड़ा सा कम करो। तो ये किसके हेड हैं? देखो इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी के, इसको डिस्कस हम करेंगे, आ, हम इसको चेक कर लेते हैं। देखिए I A E A international atomic energy agency, widely इसको widely known for the world atoms for peace and development, और यूनाइटेड नेशन फैमिली का ये एक पार्ट है। आई ए क्रिएट हुआ था 1957 में आई ए ई ए, और जनरली ये करता क्या है, डिस्कवरीज करता है न्यूक्लियर टेक्नोलॉजीज में। हेडक्वार्टर है वियना ऑस्ट्रिया में। इसका ऑब्जेक्टिव क्या है, agency works with the member state and multiple partner world wide to promote safe secure peaceful use of nuclear technology. 2005 में आई ए ई ए को नोबेल पीस प्राइज़ भी मिला था पीसफुल वर्ल्ड के लिए, और इंडिपेंडेंट इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली की, राइट।
देखिए फिर बात करते हैं साइंस एंड टेक्नोलॉजी की, और इन्फ्लुएंजा वायरस से रिलेटेड है, ये हमारे काम का नहीं है, बट ये है national commission for scheduled tribe. देखिए इसके बारे में थोड़ा सा जानना ज़रूरी है, बट ये पूरा वही है कि बहुत सारे लोगों का वायलेशन हो रहा है शेड्यूल ट्राइब का, फॉरेस्ट उनके जो राइट हैं वो नहीं दिए जा रहे हैं। हालांकि बहुत सारे ऐसे राइट्स शेड्यूल ट्राइब को दिए जाते हैं, बट इवन वो ट्राइब वो राइट्स उनको नहीं मिल रहे हैं। अगर national commission for scheduled tribe है, इसको हम डिटेल में करेंगे तो और ज़्यादा जान पाएंगे, but N S N C S T को जानने से पहले हम इसको पूरा कंप्लीट कर लेते हैं, राइट। देखो चाइना से हमें सेमीकंडक्टर चाहिए तो लाइक माइंडेड नेशन का आ, जो है वो कोलाब्रेशन होना चाहिए, जैसे हम चाइना के साथ कर सकते हैं सेमीकंडक्टर में। लगभग लगभग हम कितना एक्सपोर्ट करते हैं, देखिए इंडिया का गुड एंड सर्विसेज एक्सपोर्ट जो है वो 750 बिलियन डॉलर क्रॉस कर चुका है। तो आप ये एक्सपेक्टेड लगा सकते हैं कि हमारा एक साल का एक्सपोर्ट कितना होता है, 750 बिलियन डॉलर। देखो बहुत बड़ी बात है। स्पोर्ट्स में आपको काम करने की ज़रूरत नहीं है। आ, ये देखिए, तो फिफ्थ का हम लास्ट कर लेते हैं, शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब वाला, ठीक है। आप सबको पता है एट्टी नाइन्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 2003 में आता है और ये आर्टिकल को डालता है शेड्यूल कास्ट के लिए three thirty eight A, three thirty eight A और शेड्यूल ट्राइब के लिए थ्री थर्टी एट ए, ठीक है। ये तो इसको इंक्लूड किया जाता है एटी नाइन कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट, और ये चेक करता है कि आ, किस किस शेड्यूल ट्राइब के रिलेटेड जितने भी प्रोविज़न है उसमें आ, उन सबको फेवर करता है, राइट। तो आज की इस वीडियो में हम इतना ही करेंगे, फिर अगला करेंगे 6 मार्च का, 7 मार्च का और 8 मार्च का, 9 मार्च का और 10 मार्च का। आज की इस वीडियो में हम इतना ही करेंगे। Thank you, have a nice day.